आप देख रहे हैं यूपी क्राइम नियूज अप्राद के खलाब चंग भॉलपु शहर में बज़री से भरे ट्रक्टर ने साइकिल पर गेहु पिस्वानी जा रहे 17 साल के खिशोर कुमारी तकल मौके पर ही मौद मैनपुरी के क्रिश्यन मैदान में उम्राद यूवाओं का जन सेलाब 2019 के लोग सुभाद चुनाव में यूवाओं द्वारा केंद्र में बीजेबी की प्रचंड बहुमत की बनेगी स्तरकार चित्रकूर जिले की कर्भी ब्लॉक में ग्राम पंचाट के सरकारी नाले को लेकर हो रहा बंदर बाट बिजनान में पडोस में ही रहने वाले एक यूवग ने दो सातियों के साथ मिलकर दूसरे यूवग पर किया चाकों से जानलेवा हमला यूवग हुआ लगुलूकाद और लखनव में नार्दन रेल्वे मैंस यूनियन के सत्तरवे वाईशी गदिवेशन का हुआ आयोजन रेल मंद्री पियूश गोयल नेवी की शिरकर नमस्कार आप देख रहे हैं यूपी क्राइम नियूज और आपके साथ मैं हूँ साक्षी रोकरते हैं खबरों की धौलपुर शहर में बजरी माफियाओं का आतंक सर चड़कर बोल रहा है बजरी माफिया के आतंक की चलते देर शाम को बजरी से भरे ट्राक्टर ने एक साइकल पर गेहू पिस्वाने के लिए जा रहे हैं भालपुर शहर में बजरी माफियाओं का आतंक सर चड़कर बोल रहा है बजरी माफिया के आतंक के चलते शाम को बजरी से भरे ट्राक्टर ने साइकल पर गेहू पिस्वाने के लिए जा रहे हैं साल के बच्चे को रामकेश को टक्कर मार दी अवैद चंबल बजरी से भरे ट्राक्टर की टक्कर से मासुम की मौके पर ही मौत हो गए मौत से गुस्षाई परिजनों ने जगदीश तिराहे पर खड़े पुलिस कर्मियों को सूचना दी कि स्थानिये लोगों के मुताबिक जब पुलिस कर्मियों ने मौके से भाग रहे ट्राक्टर को पकड़नी का प्रयास नहीं किया तो स्थानिये लोग अपनी मोटर साइकल से बजरी माफियाओं का पीछा करने लगे जिस पर बजरी माफिया स्थानिये लोगों पर पत्राव कर भागने में कामियाब रहे घटना से गुस्षाई लोगों ने परिजनों के साथ मासूम के शब को जगदीश तिराहे पर रख आसुग्यास की गोरेश होड़ने के बाद ही लोग मौके से नहीं उठे जिसके बाद मौके पर पहुंची कुछ समा सेवी की मद्यस्तिता के बाद लोगों ने जाम खोलते हुए शब को पोस्ट मॉटम के लिए भीजा धालपुर शहर में पोलिस कर्मी और आम लोगों के ब मैन्पुरी जेली की क्रिश्चियन मैदान में युवराव का जन सेलाप ये बया कर रहा है कि 2019 के लोक सवाचुडाव में युवरा केंद्र में भारती एंजनता पार्टी की प्रचंद बहुमत की सरकार बनेगी जिसमें युवराव की भागिदारी सबसे जादा रहेगी क्रिश्चियन मैदान में मुझूद लगबग 10 हज़ा की संख्या में युवाओं को संबोधित करते हुए बीजेपी के प्रदेश महामंत्री गोविंद नारायन जनसवा को संबोधित कर रहे थे सपा की गड़ मैनपुरी कमल जनसंदिश बाइक रेली में हज़ारों की भीड उमड़ी मैनपुरी की क्रिश्यन मैदान में युवाओं का जनसलाव उमड़ा ये बया कर रहा है कि 2019 के लोगसवाचुनाव में युवाओं द्वरा केंद्र में भारतिय जनता पार्टी की प्रचंड बहुमत की सरकार बनेगी जिसमें युवाओं की भागेदारी सबसे आगे रहेगी और जिले की क्रिश्यन मैदान में मौझूद लगबग 10,000 की संख्या में युवाओं को संबोधित करते हुए भारतिय जनता पार्टी के प्रदेश महामंत्री गोविंद नारायन संबोधित कर रहे थे आपको बताते की कमल संदेश यात्रा के जरीए भारतिय जनता पार्टी ने मैनपूरी जुले में एक बार फिल्ट से अपनी ताकत का हिसास कराने के उद्देश्य से युवाओं द्वाला मोटर साइकिल रैली का आयोजन किया जिसमें हर बूथों से बूथ अध्यक्षि की अगवाई में पांच-पांच मोटर साइकिल लाने का पार्टी संगठन ने सूचित किया कमल संदेश भाइक रैली का लुझन हो रहा है मैं पूदीव है इसको देश की जनता ने तै कर दिया है पार्टी संगठंग की बात को मानते हुए बीजेपी की इवाकारे करताओं ने क्रिस्चियन मैदान में मौजूद हजारू की संक्या में मोटर साइकल ये पयां कर रही थी कि 2019 की लोकसवा चुनाव में मैनपुरी जिले में स्थपा और कॉंग्रेस का खात्मा कर बीजेपी का सांसत बनेगा क्रिस्चियन में उम्डे जनसलाप से जिला मैनपुरी कमल मैं हो गया और मोधी योगी जिंदाबाद के नारू से पूरा जिला गुण जुठा इस मौके पर भोगा विधायक राम नरेश अग्री अगनी होतरी पूर्व विधायक अशोग चौहान डीसीवी चेर्मेन और पूर्व विधायक नरेंद्र सिंगर राठावर नगर पारी का देख्ष मनो रमा ओविसी मोचा के जलादेख्ष अलप संक्यक मोचा के शालोग गुपता भगवन्त दाश्याक के समेथ हजारों की संख्या में लोग मौजूद रहे योपी क्राइम नियुश के लिए समवादाता राहुल श्रीवास्तफ की रिपोर्ट चेत्रकूट जिले की करवी ब्लॉक में ग्राम पंचायत के सरकारी नाले में प्रधान सचिव पंचायत मित्र लेखपार और कुछ दवंग व्यक्ति नाले को खत्म करके किस तरह नेजी स्वार्थ के पैसों का बंदर बांट कर रहे हैं देखिए इस आगी की रिपोर्ट मे चेत्रकूट जिले की करवी ब्लॉक के ग्राम पंचायत पुर अकबर पुर के ग्राम प्रधान पुत्र ग्राम सचिव ग्राम पंचायत मित्र ग्राम लेक पाल और भूमाफिया द्वारा ग्राम सभा के सरकारी नाले को अपने नीजी इस्तेमाल के लिए बनाई जा रही है रोट को मन्रीगा की तहत बनवाया जा रहा है जिसमें आराजी नमबर 267 से आराजी नमबर 267 को नाला खत्म करके सड़क से जोड़ने का काम किया जा रहा है इस रोट की बनने से बाहा से आने वाले पानी देड़ सो घरों की बसी आवादी आदिवासी कोल वस्ती में भल थ्रियर लेकपाल जगर्णा सिंग पटील पंचायज सचीफ और पंचाएज मित्र हरीशंकर वर्मा और ग्राम प्रधान गयविशरणव वर्मा और प्रधान की पुत्रों नत्थु और संतोश पुत्रगर्ण गयविशरण वर्माद्वारा किया जा रहा है अगर मामले की जास्तुरंत ना कराए गई तो सरकारी धन का दूरुपीयों गुगा और ग्राम सभा की सरकारी जमीन में बने हुए नाले को खत्म करके रोड बनाई जा रही है मामले की जाच जल्चे जल्द कराई जाए और अवैद कार को रोक कर सरकारी धन के दूरुपीयों को बचाने का का देश करनी के साथ-साथ नाले को खत्म करके रोड मंज्रेगा के तहर बनाएगी जिसमें सरकारी धन का बंदर बांठ हुआ उक्त बंदर बांठ हुए सरकारी धन के भरपाई उक्त लोगों द्वारा करवाई जाएगी बिजनौर्पी पड़ोस में ही रहने वाले एक उसरे युवक पर चाकूं से जानलेवा हमला कर दिया जिससे युवक लहु लुखान हो गया युवक की चीग पुका सुनते ही आसपास के लोगों को आता देख आरोपी अपने साथियों के साथ मौके से फरार हो गया वहीं मौके पर पहुंचे लोगों ने घायन को परचाकूं से फॉर्कान पर हमला कर दिया जिससे फॉरकान लह लहां हो गया और फॉर्कान की चेक फुकास सुनकर आसपास के लोगों को आता देख नउशाद अपने साठी के साथ मौक्य से फरार हो गया वही बोगी पहुची लोगों ने फॉरकान को घाय लवस्था में नजीबाबाद भर्टी करवाया जहां फुरकान की हालत नाजुक देखते हुए उसे बिजनौर रिफर कर दिया गया जहां फुरकान का इलाज चल रहा है नाम आपका फुरकान हमाद जी आजा अस्पिताल माय हो क्या है बुरा मामाद भर्टी कर दिया जान समानने के लिए और जब महले वाले खक्ता है सोर मचा कच छोड़ दो खागी और यह कहां का मामला है यह और किसने आपको द्हुंके दिये वही पुलिस ने मामला दर्जकर कारवाई शुरू कर दी है और आरोपी अभी भी पुलिस की पकड़ से बाहर है यूपी क्राइम निउज के लिए संबाद दाता सली महमत की रिपोर्ट लखनव में नारदन रेलवे मैंस यूनियन के 17 वालशिक अधिवेशन का आयोजन किया गया अधिवेशन में रेल मंत्री प्यूश गोयल ने भी शिर्कत की और हज्यारों की संख्या में रेलवे कर्मचारी वहाँ पर पहुँचे मंत्री प्यूश गोयल ने दीप प्रजोलित कर कारिक्रम का आयोजन किया और कारिक्रम में प्यूश गोयल पहुँचे और अधिवेशन में पहुँचे हज़ारों की संख्या में रेलवे कर्मचारी मंत्री प्यूश गोयल ने दीप प्रजोलित कर कारिक्रम का आयोजन किया कारिक्रम में मेर सयुकता भाटिया समेत कई नेता भी मौजूद रहे चार बाग के स्टेडियम में कारिक्रम का आयोजन किया गया और सुरक्षा को मद्धी नजर रखते हुए प्रजासन ने यूपी पुलिस और आर्पी एफ के साथ ड्रोन कैमरे से निगरानी रखी यूपी क्राइम निउज के लिए संबाद दाता निखिल श्रीवास्तफ की और अब इसी के साथ दीजे मुझे इजाजत और आप देखते रहे हैं यूपी क्राइम निउज